कर दो कर दो कर दो कर दो हो हेलो वेल्कम टो माई ब्लॉग संद्यानू लाफिस्टायल अप लोग कैसे हैं करते हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आज मौसन काफी अच्छा है जैसे बहुत तीज आंदी आने वाली है और आज लाइट बहुत ज्यादा कट रही है तो खाना मेरा बन चुक है बहुत ज्यादा जिल्दी बन गया है तो सोच रही हूं ना चलके कोछ और काम निप्टा लेते हैं पार्मवानी भर लेते हैं और लाफात बहुत दिक्कत हो जाती है और अभी ना इस ही मेरा जोबस देके गई है तो वह पी रही थी चलिए पिर मिलते हैं और गर्मी में आप लोग जानते हैं कि कितनी लाइट करती है तो बस यहां भी हाल है और यह मेरा पांच चीटर का वाटर कुलर है जिसे में रोज पानी भरके रख देती हूं कभी बच्चे बढ़ देते हैं या फी कभी में बहस्बन भी टाइम मिलता है तो वह भर देते हैं मेरे यहां दों धूल मिटी आप लोग जानते कितना ज्यादा आता है तो बस मैं इसको रोज अच्छे से साफ करके फिर पानी बढ़ती हूं प्रकिसमें कोई गंदेगी ना रहे और पानी बिल्कुल साफ रहे और हमारे अना सुबे शॉम से पानी आता है तो इसलिए और भ पानी बाटोकुलों को भरके रखने का एक रिजन और भी है कि घर में हम सभी लोग बढ़े हैं तो हमारा आराम से हारों तक पानी हम ले लेते हैं लेकिन प्यू माई सबसे छोटी है तो क्या करती है फो तो बच्पन में पता है इस लैप पे चड़ जाती थी लेकिन ड़ ल और हमेशा की तरह मैं अपना एक दिन की पहले के से त्यारी करके रखती हूँ तो पहले सही मैंने अपनी सब्जी काटके रखती है यह कुंडू है यह मुझे बहुत पसंद है हलकी सी खटी होती ना तो दाल के साथ और अच्छी लगती है और जब से हम लोग यहां पर आये ना पीओ की जब भी छुटी होती है वो अपने पापा के साथ डेरी जाती है और पीओ को ना वहां जाना काफी पसंद है और इसमार विकेशन स्टार्ट हुआ है तो पीओ को ना एक नई दोस्ट बन गई है इसका नाम तो नहीं पता यह बकरी का चोटा सा बैच्चा है और मुझे यकीन है जब इसकी फोटो आप लोग भी देखोगे तो शायद आपको भी इससे प्यार हो जाएगा आज की वीडियो बस इतनी ही मिलते है अपसे अगले ब्लॉग में तब तक अपना ख्याल लखेगा ओके बाई सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने प्रेंज को शेयर कीजेगा और लाइक कीजेगा ओके बाई